आज हम आपके लिए ले के आए हैं मॉडल 35 केनन की एर राइफल जो की आप इस वक्त इस वीडियो में देख पा रहे हैं तो फ्रेंड सबसे पहले हम आपको पूरी गन दिखा देते हैं उसके बाद हम बताते जाएंगे कि क्या क्या है इस गन में क्या खुबी है तो सबसे पहले पूरी साइड आपको दिखा देता हूँ मैं आप देख पा रहे होंगे उपर से नीचे से आगे से पीछे पहले दिखा देते हैं आपको उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे तो गाईज अभी आपने पुरा देख लिया है इसके बाद हम इस्टार्ट करते हैं सबस्क्ते पहले यहां से स्टार्ट करते हैं यह है मजल आप देख पा रहे होंगे इसमें आप पॉर्क लगा के- फायर कर सकते हैं तो एक प्रियल साउंड आता है इसलिए ऐसा दिया हुओता है ठीक है ये फ्रन्ट साइट है निसाना लगाने के लिए और ये जो है आपका बैरल है राइफल है ये गन नहीं मैं राइफल है राइफल है अंब Теперь करना है यहां पर देख सकते हैं इसके अंधर गोलगोल दिया होता है मत हमिधा है आफ देख सकते बड़न है थुरा लकडी की तो लकडी का एक है रियन फिल देता है लकडी कि रहिए साज कर्ण are कः का यूश्य नाम है जो कि आप यहाँए लेकस सकते आप कि इस में मा इल 35 ठीक है medium size की है इसलिए 35 model है medium size की है और यह देख सकते हैं आप यहाँ पे rail mount है इसमें आप scope वगएरा लगा सकते हैं निशाना अपना accurate करने के लिए scope लगा सकते हैं इसमें या laser वगएरा जो भी आप लगाना चाहें आप लगा सकते हैं 11 mm का है यह और इसके बाद यहाँ पे अच्छे से cover कर सकता है इसको यह देखिए एक अच्छी grip मिल जाएगी trigger है trigger भी बहुत स्मूथ है और चिक्रेश्ट आप देख सकते हैं बहुत इच्छा डिजाइन है Canon की branding यहाँ पे दिख जाएगी आपको और shining मेरी साब से तो shining काफी अच्छी है इसमें wooden मैंने आपको ब मैं आपको पलड के दिखाता हूँ यह देखिए रवराइज क्रेप है पूरी आप सोल्डर में लगा रहे हैं यह जैसे भी पकट है तो आपको आसारी होगा पूरा रबड के है यह देखिए मेकैनिजम इसका ब्रेक पैरल है सिंगल शॉट है आपको पता होगा 177 कैलीबर क प्रेक करते हैं यहां पर ट्रिगर में सेफटी लॉक का फीचर नहीं मिलेगा बाकि राइफल्स में आपको ट्रिगर में सेफटी लॉक का फीचर मिलता है यहां पर आपको सेफटी लॉक का फीचर नहीं मिलेगा यहां पर आपको सेफटी लॉक का फीचर नहीं मिलेगा यह लीगट गार्ड बोलते हैं इसको कि अधिए यह राइफल है यह पेरल के अंदर अगर आपको गोल दिखता है इस हैं यह इश्कालड धिख पा रहे हैं तो गोर क्यों देख फा रहें अगर इसके अंदर पैरल या पेरल के अंदर बोल दिखे? है उसका मतलब यह राइफल है और यह 177 कैलिबर की छोटी गोली लग रही है मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया है छोटी गोली लगती है मतलब 177 कैलिबर बड़ी गोली लगती है मतलब 22 कैलिबर और और एक चीज बताना चाहूंगा काफी लोग पूछते हैं तो यह air rifle है no license required है license की कोई जरूरत नहीं है यह यहां से यहां तक पुरा wooden का है यह जो भी आप देख रहे हैं wooden का है और यह उपर का आपको पता है पुरा लोहे का है काफी श्ट्रॉंग लोहा है मजबूत लोहा है और इसकी वेड़ जो है तक्रीबन 3.5 केजी है एक पर फिर से दिखा देता हूं आप देख लिए अच्छे से लोज अप करने से होता यह है कि यह यह जो चीज है आपका आप एंड डाउन होता है आप एंड डाउन का है इसको हम जैसे गुमाएंगे यह आप होगा डाउन होगा तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लिस लाइक सेर और सब्सक्राइब करें आज के लिए बस इतना है